नमस्कार आप देख रहें डम्लू एट की न्यूज मैं हूँ आपके साथ RTTY देश में कोरोना के मामलों में बले ही कमी देखने को मिल रही हो लेकि सितंबर तक टीसरी लहर आने का अंदेश आव विशेशत दिस जता चुके हैं वहें आज कहां दर्ज हुए कितने मामले देखे हमारी ताजा रिपोर्ट में देश में कोरोना का कहर 24 घंटे में है 37,594 दिन केस 648 लोगों की मौत देश में बीते दिन 69 करोड 55,000 लोगों का हुआ वैक्सिनेशन वास्त मत्राले ने भी जानकारी काबूल से भारत लोटे 16 लोग निकले कोरोना पॉसिटिव किया गया फॉरंटी केरल पे फिर बढ़ा कोरोना से घट पीते दिन आए 24,296 केस 173 लोगों की बॉप महारास्ट में 24 घंटे में आए 4,355 केस 119 लोगों ने गवाई जान आनफ्रतीश में कोरोना वाईरस के 1248 नए केस मिले 15 लोगों ने दोड़ा था ते रंगाना में 6 लाग के पार लोग संक्रमें मंगलवार को कोविट-19 के 389 नए मामने मिले राजधानी में भैदर हो रही हालात कोरोना के 24 घंटे में आए 49 नए केस यूपी में कोविट-19 का क्या है 24 घंटे में मिले 28 नए कोरोना संक्रमें डेल्टा वैरियेट पर फाइजर और मडाना वाक्सीन का असर कम सिर्फ 6-6 पीसदी ही प्रभावित कोरोना की तीसरी लहर के तैयारी में जोटी दिल्दी सरकार 37,000 बैड हो रहे तैयार MP में आज और कल्चरे का वैक्सिनीशन महा अभियान 30,000,000 डोस लगाने का लक्षा